खम्बा घनी Mharo Rajasthan पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो सारे एमआरपीएन्स? I hope आप सब बहुत अच्छे हैं और मैं आ गई हूँ फिर से आपको परेशान करने। संडे को भी एक वीडियो लेके crash course for R A S college lecturer exam हम लोग कर रहे हैं। आज पार्ट थर्ड है, एग्जाम आ गए इसलिए हम संडे को भी पढ़ने वाले हैं। आज के सेशन का हमारा टॉपिक क्या है? Tourism and Rajasthan heritage, tourism policy और विजन। बट पर, परेशान नहीं हो, छोटा सा वीडियो है क्योंकि बहुत थोड़े से चिनुक से क्वेश्चन हमारे रह गए थे जिनको आज हम फिनिश कर लेंगे, राइट। जो नए मेंबर्स हमारे साथ जुड़ रहे हैं, Mharo Rajasthan फैमिली का अभी तक हिस्सा नहीं बना है, अभी ट्वेल्व थाउजेंड हो गए हैं, बहुत जल्दी हम ट्वेंटी फाइव के भी होने वाले हैं। तो उनको बता दूं, मेरा नाम Dr Taruna Sharma है, अनअकैडमी प्लस पे एजुकेटर इन चीफ हूं, लेकिन आप सबके लिए स्टडी सिंप्लीफायर फॉर सक्सेस, आपकी सक्सेस में पढ़ाई को हम लोग जितना सिंपल कर सकते हैं वो मैं करूंगी। ट्वेंटी फोर सेवन हम उसी में लगे रहते हैं। आ, इसके साथ साथ एक बड़ी अच्छी सी सीरीज, टेस्ट सीरीज चल रही है, फ्री टेस्ट सीरीज है, फ्री लाइव टेस्ट सीरीज है। College lecturer, R A S, sub inspector और सभी R P S C exams के लिए daily Tuesday to Saturday, Tuesday to Saturday daily test होता है। अच्छा, ये दूसरा टेस्ट आ गया, रुके एक मिनट मैं दिखाती हूँ आपको। हाँ, ट्यूसडे टू सैटरडे डेली सुबह आठ बजे अनअकैडमी के लर्निंग ऐप पे फ्री लाइव टेस्ट होता है। आप सबको पूरे Mharo Rajasthan को पधारना जरूर है, ठीक है। और ये इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इसका लिंक आपको टेलीग्राम पे भी मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन पे ज्वाइन ना हो तो टेलीग्राम से ज्वाइन कर लीजिए। अनलॉक कोड अगर मांगते हैं तो Mharo Rajasthan परिवार का क्यूट सा कोड है एम आर पी टेन, इतना सिंपल है, इसको कोड लगाइएगा, आपकी फ्री एंट्री टेस्ट में हो जाएगी। इसके साथ साथ मैं संडे को बारह बजे मेगा मॉक टेस्ट रखती हूँ करंट अफेयर्स पे। जो करंट अफेयर्स मैं आपको यूट्यूब पे पढ़ाती हूँ उन सबका कंपाइल टेस्ट होता है संडे को बारह बजे, तो इसमें भी सबको पधारना जरूर है। अब ये टेस्ट अगले संडे यानी कि पंद्रह अगस्त इंडिपेंडेंस डे वाले दिन होगा बारह बजे, ठीक है। M R P ten code लगाना मत भूलिएगा। तो दर्पण सीरीज is rocking, बड़ी अच्छी जा रही है। राजस्थान ज्योग्राफी ऑलमोस्ट फिनिश हो गई है, ठीक है। मंगलवार को टेस्ट होगा, राजस्थान ज्योग्राफी टॉपिक रहेगा इंडस्ट्रीज, राजस्थान के उद्योग, ठीक है। उसके बाद राजस्थान पॉलिटी की टेस्ट सीरीज स्टार्ट होगी जिसकी हाई डिमांड आ रही थी बहुत ज्यादा। राजस्थान पॉलिटी मैजिकल डोज, तो मैं यहाँ पे कवर करा रही हूँ टॉपिक्स आपको, टेस्ट आपका लर्निंग ऐप पे होगा, तो और क्या चाहिए आपको, ठीक है। इसके साथ साथ पूरी प्रिपरेशन के लिए बच्चे आर ए एस की नोटिफिकेशन आ चुकी है, तैयारी में आप सब लग चुके होंगे। इसके लिए बहुत सारे स्ट्रेटेजी वीडियोस भी मैं लेकर आने वाली हूँ। विजय आर ए एस बैच चल रहा है, अभी मैं यहाँ पे राजस्थान आर्ट एंड कल्चर पढ़ा रही हूँ, INGLISH MEDIUM Hindi MEDIUM दोनों में। और युक्ति कॉलेज लेक्चरर का बैच है, इसमें भी आर्ट एंड कल्चर पढ़ा रही हूँ, INGLISH MEDIUM Hindi MEDIUM दोनों में। तो आप सब लोग अपने आर ए एस की तैयारी को करने के लिए INGLISH MEDIUM स्पेशली, जी हाँ INGLISH MEDIUM के अंदर मेरा बैच है, उसके अंदर आप ज्वाइन करिए, ठीक है। और इसके अंदर आपको बारह महीने का सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करते हो तो आप लोगों को दो महीने का फ्री मिल रहा है। बारह महीने का सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करने पे दो महीने का फ्री है, चौबीस महीने यानी कि दो साल का सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करने पे तीन महीने का फ्री है। आर ए एस के लिए तो बेस्ट सब्सक्रिप्शन है, दो साल का साढ़े सात हजार रुपये फीस है M R P ten code लगाने के बाद। अब M R P ten code अलग से लगाने की जरूरत नहीं है, मेरे पास एक कस्टमाइज्ड लिंक है, बहुत प्यारा सा लिंक है, उसको लाइव चैट में मैं पिन करती हूँ, कॉमेंट में पिन करती हूँ। डायरेक्ट उस लिंक पे क्लिक करो, अपना प्लान चूज करो और जो है मेरी प्लस कम्युनिटी का पार्ट बनो, ताकि आपका सिलेबस सिस्टमेटिकली कवर हो सके। यूट्यूब पे मैं कौन से टॉपिक्स लाती हूँ, यूट्यूब जो है हमारा चलता है पब्लिक डिमांड के ऊपर, जो जो आप लोगों की रिकमेंडेशन आती है उन उनके ऊपर टॉपिक मैं लेकर के आती हूँ, ठीक है। और प्लस पे क्या होता है, सिलेबस पूरा होता है, विद इन क्लास तीन बार रिवीजन होती है, टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ, निमोनिक्स के साथ आपका बहुत स्मूथ प्रिपरेशन, बहुत सिंपल प्रिपरेशन जो है आपकी वाकई में हो जाती है। तो be a part of my plus community. और अब हम स्टार्ट करते हैं, ज्यादा टाइम ना लेते हुए, प्रमोशन हो गया और अब हम स्टार्ट करते हैं। अच्छा, अभी तक किसी ने भी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर नहीं किया हो तो कर दीजिए। एक बात और बताना चाहूंगी आपको, एक बार और बताना चाहूंगी, पहला जो हमारा वीडियो आया था क्रैश कोर्स फर्स्ट, वो close to fifteen hundred views पे पहुंच रहा है, जो कि बड़ी अच्छी बात है। Thank you so much इतने प्यारे रिस्पॉन्स के लिए। सेकंड वीडियो आठ सौ व्यूज पे, ठीक है, इसका मतलब आधी जनता गायब। तो यहाँ पे कंसिस्टेंट रहने की जरूरत बहुत ज्यादा है। लास्ट फोर्टी डेज स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए वो भी मैं बताऊंगी आप लोगों को, लेकिन कंसिस्टेंसी बहुत मैटर करती है। आप बीच में स्किप कर दोगे तो लॉस होगा उसमें, ठीक है। तो मैं ये कहूंगी कंसिस्टेंट बने रहें, सारे वीडियोज देखें। एक आधा दिन मुझसे कोई वीडियो मैं नहीं ला पाती हूँ तो कोई ना कोई रीजन रहता है, उसके लिए प्लीज एक्सक्यूज कर दिया करें, इग्नोर कर दिया करें। उस दिन मेरे लर्निंग ऐप पे फ्री लाइव टेस्ट पड़े हैं, वो देख लीजिए, पुराने यूट्यूब पे वीडियोस देख लिया करें, ठीक है। तो I hope कि आप सब लोगों को मेरी बात समझ आएगी। कंसिस्टेंसी बहुत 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 जरूरी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, state level advisory committee, state level executive committee के चेयरमैन कौन होंगे? सेवन स्टार क्वेश्चन है, वेरी हाई चांसेस कि ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। Very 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 important, seven star question है, ठीक है। तो राज्य स्तरीय सलाहकार समिति और कार्यकारी समिति के अध्यक्ष कौन कौन होंगे क्रमशः, क्रमशः मतलब रिस्पेक्टिवली, ठीक है। तो टूरिज्म मिनिस्टर या चीफ सेक्रेटरी, चीफ सेक्रेटरी या टूरिज्म मिनिस्टर, चीफ सेक्रेटरी और चीफ मिनिस्टर, और या नहीं और chief minister and chief secretary. तो क्या इसका आंसर होएगा? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Rajasthan Tourism Policy twenty twenty का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही बनता है, ठीक है। तो इसका आंसर है जो स्टेट लेवल एडवाइजरी कमेटी। अब देखो, जिसने पॉलिटी मैजिकल डोज देखा होगा वहां पे चीफ सेक्रेटरी आपने टॉपिक पढ़ा होगा, तो चीफ सेक्रेटरी का काम क्या होता है? सारी चीजों को लागू कराना। मुख्यमंत्री जी तो आके बताएंगे ये पॉलिसी मुझे चाहिए, ठीक है, पॉलिसी बन जाएगी और उसके ऊपर काम, इंप्लीमेंटेशन का काम किसका होता है? Chief secretary. Chief secretary क्या होते हैं? एग्जीक्यूटिव, कार्यकारी, काम करने वाले। तो स्टेट लेवल Tourism Policy की एग्जीक्यूटिव कमेटी के हेड कौन रहेंगे? चीफ सेक्रेटरी, यानी कि मुख्य सचिव। और एडवाइजरी जो सलाह देंगे, मुझे पॉलिसी में ये ये चीजें चाहिए, ठीक है, तो उसके हेड कौन होंगे? मुख्यमंत्री। तो आपको ज्यादा रट्टा लगाने की जरूरत नहीं है, काम देख लो किसका क्या काम है, उसके बेसिस पे भी इसका आंसर चुटकियों में आ सकता है, ठीक है। तो आगे तो गड़बड़ नहीं करके आओगे। राज्य स्तरीय सलाहकार समिति के अध्यक्ष हैं मुख्यमंत्री जी, कार्यकारी समिति के अध्यक्ष होंगे मुख्य सचिव, एडवाइजरी कमेटी के अध्यक्ष हैं चीफ मिनिस्टर और एग्जीक्यूटिव कमेटी के अध्यक्ष हैं चीफ सेक्रेटरी। अभी तक के जो दो वीडियोज आए हैं उनका पीडीएफ मैंने टेलीग्राम पे अपलोड कर दिया है, इसका पीडीएफ आप लोगों को आज ही मिल जाएगा, आज नहीं तो कल मैं दे ही दूंगी, don't worry, ठीक है। पीडीएफ के लिए आप लोग ऐसे बोलते हो बच्चे मैम मुझे पीडीएफ प्रोवाइड करा दो, मिल जाएगी क्या? क्यों नहीं मिलेगी, ये सब आपके लिए ही हो रहा है, ठीक है। मेरे को पेपर नहीं देना है, सब आपके लिए, आपको पीडीएफ भी बकायदा मिलेगी ही मिलेगी, ठीक है, तो टेंशन मत लिया करें। उसके बाद है who is the present chief secretary of Rajasthan. ये क्वेश्चन भी आ सकता है, पर्सनैलिटीज में भी आ सकता है। राजस्थान के वर्तमान मुख्य सचिव कौन है? बी एस मेहता, भागवत सिंह मेहता, के राधाकृष्णन, निरंजन आर्य और इंद्रजीत महांते। तो इसका क्या आंसर होगा? अब जिसने chief secretary polity magical dose देखी होगी उनके माइंड में कुछ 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 तो आ रहा होगा। बी एस मेहता कौन है? राज्य स्थान सरकार द्वारा, राजस्थान गवर्नमेंट द्वारा, राज्य सरकार द्वारा अपॉइंटेड पहले हमारे चीफ सेक्रेटरी थे जो राजस्थान सरकार ने अपॉइंट किए थे, ठीक है। अगर ओवरऑल राजस्थान के पहले चीफ सेक्रेटरी पूछे जाए, मुख्य सचिव जो कि भारत सरकार यानी केंद्रीय सरकार द्वारा अपॉइंटेड थे, तो उनका नाम था के राधाकृष्णन। I hope सबको याद आ रहे होंगे, हमने किया तो था, ठीक है। उसके बाद प्रेजेंट वर्तमान में मुख्य सचिव कौन है? तो उनका नाम है निरंजन आर्य। अच्छा, एक बच्चा मुझे कह रहा था मैम हिंदी की तो आप स्लाइड के आगे ही बढ़ जा अड़ जाते हो, सॉरी मैं भूल जाती हूँ, आगे से मैं क्वेश्चन पूरा दिखाऊंगी फिर आपके स्लाइड के आगे आऊंगे, वो मैं मान लेती हूँ, जस्टिफाइड आप लोगों की डिमांड है, सही है बिल्कुल एकदम। ये देखो, ठीक है। और इंद्रजीत महांते कौन है? इंद्रजीत महांते राजस्थान की हाई कोर्ट के present chief justice of India, ठीक है, मुख्य न्यायाधीश हैं, chief justice of India of Raj क्या बोल रही हूं मैं, chief justice of Rajasthan high court, chief justice of India नहीं, सॉरी, ठीक है, राजस्थान हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं इंद्रजीत महांते जी। क्लियर है सबको? ठीक है, चले आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब आप लोग इसको देख लीजिए, ठीक है, फिर मैं आपके स्क्रीन से स्क्रीन के सामने आऊंगी, ठीक है, देख लो क्वेश्चन क्या है। Which body will be set up with a nodal team responsible for implementation of tourism policy दो हज़ार बीस, यानी कि पर्यटन नीति दो हज़ार बीस के कार्यान्वयन के लिए जिम्मेदार नोडल टीम के साथ किस निकाय की स्थापना की जाएगी? अच्छा अच्छा अच्छा, वो ये बोल रहे हैं Tourism Policy आ गई, ठीक है, एडवाइजरी कमेटी बन गई ऊपर जिसके अध्यक्ष है मुख्यमंत्री जी, ठीक है, कार्यकारी समिति बन गई, एक बॉडी बनाई जाएगी, कौन सी बॉडी रिस्पॉन्सिबल होगी इसको लागू करवाने के लिए, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। ऑप्शंस है हमारे पास बच्चे, State level executive body, state level advisory body, policy implementation unit या फिर स्पेशल टूरिज्म बॉडी कोई बनाने वाले हैं। हिंदी में देख लीजिए, I hope सबको दिख रहे होंगे ऑप्शन। तो इसका आंसर है, बहुत सारे बच्चे एग्जीक्यूटिव बॉडी करके आ सकते हैं, बट नहीं, ये आंसर नहीं है। नोडल एजेंसी जो होगी टूरिज्म पॉलिसी को लागू करवाने के लिए, उसका आंसर है P I U, policy implementation unit. क्या होगा बच्चे? P I U, policy implementation unit. याद कर लोगे, नीति कार्यान्वयन इकाई, अगर हिंदी में बोले तो नीति कार्यान्वयन इकाई, सही है, ठीक है। हाँ, पी I you किस किस चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल होगी, अगर इसके डिटेल्ड काम पे क्वेश्चन आ गया बाय चांस, हमें तो तैयारी पूरी करके जानी है ना, ठीक है, बिल्कुल फौजी की तरह तैयारी आपकी पूरी कंप्लीट होनी चाहिए स्मार्ट स्ट्रेटेजी के साथ। तो देखिए पी I you responsible होगा स्टेक होल्डर्स को हैंड होल्डिंग, उनको हैंडल करने के लिए, उनकी जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं, जो भी डिमांड्स है, वो सारा पूरा करे, ताकि इस पॉलिसी के बेनिफिट्स जो राइट स्टेक होल्डर्स हैं, जो इन्वेस्टर्स हैं, जो पीपल हैं, उन तक पहुंच सके, ठीक है। उनकी कोई शिकायतें हैं वो उनको निपटारा कर सके, टू the concerned authority को वो पहुंचा सके कि आपकी ये प्रॉब्लम है, सो इस अथॉरिटी के पास आपको जाना होगा। तो पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन यूनिट जो है वो ये काम करने वाली है, सुविधाएं प्रदान करने वाली है, बेसिक हितधारकों को संभालने के लिए जिम्मेदार होगी। एक बंदा आपको मिलना चाहिए ना, Mharo Rajasthan पे आपको कोई टॉपिक करना है, आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो किससे डील करोगे? मुझे ही करोगे ना आप लोग, ठीक है, आप लोग मेरे स्टेक होल्डर्स हो, ठीक है, और मैं आपकी पी I you हूं, इस तरीके से आप इसको समझ सकते हो, ठीक है, क्लियर है, समझ आ गया। हाँ, और पी I you को सपोर्ट किया जा सकता है, इंडिपेंडेंट एक्सपर्ट्स भी इसमें लिए जा सकते हैं, स्वतंत्र एक्सपर्ट जो हैं, ताकि ग्राउंड लेवल स्पीडी इंप्लीमेंटेशन, ये नहीं हो कि ये टीम लटकती रहे पंचवर्षीय योजना की तरह, ना, ऐसा कुछ नहीं करना हमने इसमें। इसके अंदर स्पीडी इंप्लीमेंटेशन, फटाफट रूल्स आ गए, लागू हो जाने चाहिए, ठीक है। Capacity building of officials, officials के पास सफिशिएंट रिसोर्सेज हो, संसाधन हो, वो सारे कार्य कर सके, और for rendering support to relevant stakeholder. तो बेसिकली पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन यूनिट को एक कीवर्ड में डिफाइन करूं, अगर मैं पूछूं आप लोगों से, तो आपका ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, स्टेक होल्डर्स, हितधारकों का ध्यान रखना, ठीक है, क्लियर है सबको, समझ आ गया होगा, I hope समझ आ गया होगा। चले अगला क्वेश्चन देखते हैं। Rajasthan Tourism Policy twenty twenty की इंटरनेशनल मार्केटिंग स्ट्रैटेजी के अंतर्गत, ठीक है, अंतरराष्ट्रीय मार्केटिंग स्ट्रेटजी, मार्केटिंग को हिंदी में क्या बोलते हैं, विपणन, विपणन रणनीति के तहत निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? यहां पे फोकस जाएगा, which of the following statement is not correct, ठीक है। तो मैं स्क्रीन से हट रही हूं, ऑप्शंस ध्यान से देखो, ऑप्शंस का मस्त वाला ध्यान से जो है आप लोगों को क्या देना है, आंसर देना है। चले दीजिए, शाबाश।
पढ़ लिया? पढ़ने में तो एक्सपर्ट है हमारे बच्चे, अब तक तो आंसर भी निकाल लिया होगा मुझे जो लगता है। चलो फिर भी मैं ऑप्शंस पढ़ के बता देती हूँ। Department will develop a separate digital media policy to attract millennials. जो बड़े बड़े अमीर लोग हैं भाई, करोड़पति अरबपति, आजकल किसकी पूजा होती है, जिसके पास ज्यादा पैसे हैं, ठीक है, तो उनको अट्रैक्ट करने के लिए उनसे एक अलग से डिजिटल मीडिया पॉलिसी उनके लिए बनाई जाएगी। क्या बनाएगी? अलग से डिजिटल मीडिया नीति बनाई जाएगी। इंटरनेशनल मार्केटिंग स्ट्रेटेजी, इंटरनेशनल में जो अमीर लोग हैं उन्हीं को तो अट्रैक्ट करना है ना, आओ भाई हमारे राजस्थान में क्या करो, इन्वेस्ट करो, ठीक है। Special marketing strategy for UNESCO world heritage sites located in state. हमारे राजस्थान के अंदर जो UNESCO world heritage site, UNESCO विश्व विरासत जो स्थल है, उनके मार्केटिंग के लिए हम एक अलग से मार्केटिंग स्ट्रेटेजी बनाएंगे, होनी भी चाहिए, ठीक है। और Branding of Jodhpur as a world heritage city, विश्व विरासत शहर के रूप में हम जो है जोधपुर का खूब अच्छे तरीके से ब्रांडिंग ब्रांडिंग करके उसको प्रमोट करने वाले हैं, ये क्वेश्चन है। फिर जो है जो ब्लॉगर्स होते हैं, आजकल आपको बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, उदयपुर के बारे में चाहिए या जोधपुर के बारे में चाहिए, अजमेर के बारे में, राजस्थान के किसी भी डिस्ट्रिक्ट के बारे में, ब्लॉगर्स आप देखते होंगे बहुत इन है आजकल, यूट्यूब पे भी बहुत चलते हैं और उनकी जो साइट्स होती है उनके ऊपर, तो उनके लिए उनको प्रमोट करने के लिए अगर कोई ब्लॉग पढ़ेगा इंटरनेशनली, अमेरिका में बैठे हुए किसी बंदे ने पढ़ लिया राजस्थान में कहाँ जाना चाहिए, ठीक है, तो ऑब्वियसली वो आएगा ना डायरेक्ट होके। सो एक एनुअल इवेंट करवाया जाएगा, वार्षिक एक जो है इवेंट करवाया जाएगा ब्लॉगर्स के लिए, ट्रेवल राइटर्स के लिए, ठीक है। For branding of new destination, जितने भी नए स्थल टूरिज्म हॉटस्पॉट हमें लगता है उनको प्रमोट करने के लिए एक एनुअल इवेंट करवाया जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन है, आंसर सोच लिया होगा, इसका आंसर आएगा option number C, because option number C क्यों, वर्ल्ड हेरिटेज सिटी के रूप में अगर हमें ब्रांडिंग होगा तो वो जोधपुर का नहीं होगा, वर्ल्ड हेरिटेज सिटी में कौन आता है, जयपुर का होगा। याद कर लोगे, वर्ल्ड हेरिटेज सिटी में ब्रांडिंग किसका करने वाले हैं बच्चे, अपनी कैपिटल जयपुर का होने वाला है। याद कर लोगे, भूलोगे तो नहीं, ठीक है। लाइक सब्सक्राइब शेयर भी नहीं भूलना है आप सबको, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है राजस्थान, अच्छा मैं स्क्रीन से हटती हूँ, पहले पढ़ो इसको, पढ़ो फिर करेंगे, मेरी गिटर पिटर तो चलती ही रहती है, है ना। चलो पढ़ो पढ़ो, अब तक तो पढ़ भी लिया होगा और आंसर भी सोच लिया होगा। चलिए हम भी पढ़ लेते हैं एक बार। राजस्थान Tourism Policy की, राजस्थान पर्यटन नीति दो हज़ार बीस की डोमेस्टिक मार्केटिंग स्ट्रेटजी यानी कि घरेलू विपणन रणनीति के तहत हमने प्लान किया है, हम अपने राजस्थान में थीमेटिक रोड शोज दिखाएंगे बड़े बड़े, ठीक है। उन रोड शो का नाम क्या होगा ये पूछ रहा है, जैसे कि an evening in जयपुर, जयपुर में एक शाम तो गुजारें। और एक और नाम इन्होंने दिया है will be organised in important cities of the country. Country मतलब भारत देश के अलग अलग इलाकों के अंदर हम लोग अलग अलग इवेंट करेंगे। ये किसका पार्ट है? डोमेस्टिक मार्केटिंग स्ट्रेटजी का पार्ट है, ठीक है। तो एन इवनिंग इन जयपुर तो इन्होंने दे दिया। दूसरा नाम किस तरीके से हम लोग प्रमोट करने वाले, जैसे हमने पहले पढ़ा था Rajasthan calling, rest and recuperate, याद होंगे ना सबको पिछले वाले क्वेश्चन, जिन्होंने पहले दो पार्ट नहीं देखे देखो, और आज के बाद प्रॉमिस करो Mharo Rajasthan पे क्रैश कोर्स में जो भी वीडियो आएगा कोई भी वीडियो मिस नहीं करना है, ठीक है। और फीडबैक जरूर देना, कमेंट सेक्शन के अंदर देना ना भूलना, ठीक है भाई। और तो क्या ही रह जाता है, लोगों के वर्ड्स ही रह जाते हैं जो याद रहते हैं हमारी दुनिया में, ठीक है। तो ऑप्शंस है वाइड राजस्थान, ठीक है, वाइल्ड राजस्थान, लाइवली राजस्थान या फिर मजेस्टिक राजस्थान। तो किस तरीके से हम लोग प्रमोट करने वाले हैं? तो हमारे यहाँ पे तो भाई राजपूत रहे हैं, महाराणा प्रताप, राठौर, ठीक है, तो वाइल्ड ही हुए ना एकदम बिल्कुल ऑसम मस्त वाले। तो इसका आंसर है जो इवेंट हम प्रमोट करने वाले हैं वो क्या करेंगे? वाइल्ड राजस्थान। क्या आंसर हो जाएगा बच्चों? Option number B, wild Rajasthan. भूलोगे तो नहीं? नहीं भूलेंगे, एम आर पी एन से नहीं भूलने वाले भाई हम लोग, ठीक है। चलो और देखते हैं क्वेश्चंस हैं। हाँ क्वेश्चंस हैं। अगला क्वेश्चन है which of the following is not correct. क्या पूछा है, कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसको आप लोग पढ़ लो, फिर मैं हम इसका <clears throat> फिर हम इसका आंसर देखते हैं। पढ़ो जल्दी से पढ़ो, शाबाश। हो गया हो गया। चलिए, कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। The system of collection of tourist statistics will be restructured as per national norms. वो ये कह रहे हैं टूरिस्ट का जो हमारे पास डेटा आता था, कितने डोमेस्टिक आए, कितने इंटरनेशनल आए, कौन से डेट कंट्री से ज्यादा आए, कौन से कंट्री से कम आए, कौन से राज्य से ज्यादा आए, उसको हम लोग प्रिपेयर करेंगे। जो सारा हमारे जितने भी पर्यटक है उनका पूरा का पूरा आंकड़े जो प्रिपेयर करेंगे उनको दोबारा से बनाया जाएगा, ठीक है। कौन से नॉर्म्स के मुताबिक? नेशनल नॉर्म्स के मुताबिक, मतलब कि राष्ट्रीय मानदंड मापदंडों के मुताबिक, ठीक है। दूसरा है R T U P, Rajasthan tourism unit policy दो हज़ार पंद्रह के अंदर जो जो छूट, जो जो इंसेंटिव्स अवेलेबल हैं ये कंटिन्यू रहने वाले हैं राजस्थान Tourism Policy दो हज़ार बीस के आने के बाद, या फिर ये कुछ अदल बदल हो जाएंगे, ये क्वेश्चन पूछा है। तीसरा है टूरिज्म यूनिट जो भी डिफाइन कर दी आर टी यू पी दो हज़ार पंद्रह के तहत, राजस्थान टूरिज्म यूनिट पॉलिसी दो हज़ार पंद्रह के तहत जितनी भी टूरिज्म यूनिट थी जिनको डिफाइन कर दिया वो कंटिन्यू रहेंगी और उनका सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। रिप्स दो हज़ार उन्नीस, रिप्स दो हज़ार उन्नीस यानी कि Rajasthan investment promotion scheme दो हज़ार उन्नीस के तहत, या फिर वो टूरिज्म यूनिट भी बदल जाएंगी, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। फिर वो ये पूछ रहा है हम एफर्ट्स करेंगे ताकि हम कोलैबोरेशन करें। कोलैबोरेशन का मतलब होता है हिंदी में क्या होता है, सहयोग कर सके, ठीक है, किस किस के साथ, वर्ल्ड लेवल के ऑर्गेनाइजेशन जैसे कि U N W T O, United Nation World Trade Organization, W T T C, P A T A, इनके साथ, और भी जितनी भी इंटरनेशनल बॉडीज हैं उनके साथ, ताकि राजस्थान टूरिज्म को क्या मिल सके, बढ़ावा मिल सके। अब आंसर क्या होगा, which of the following is not correctly matched. तो इसका आंसर है बच्चे, अब जो टूरिस्ट का डेटा निकालना है, जो पर्यटकों के आंकड़े निकालने हैं, खाली नेशनल नॉर्म्स पे निकालेंगे तो काम चलेगा क्या? नहीं, हमारी तो बहुत सारे जो टूरिस्ट आते हैं इंटरनेशनल, तो इंटरनेशनल नॉर्म्स के ऊपर, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो ये नेशनल ना आकर के यहाँ पे क्या आएगा, जो कलेक्शन होगा डाटा का वो एज पर इंटरनेशनल नॉर्म्स होने वाला है। कैसे होगा, अंतरराष्ट्रीय आंकड़ों के हिसाब से। क्लियर है सबको, भूलोगे तो नहीं, बताइएगा जरा, ठीक है। और हाँ, बस हो गए आप लोगों के क्वेश्चंस आज के। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को क्या करना मत भूलिएगा, गायब नहीं होना अभी, ठीक है। लाइक सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलिएगा। दर्पण टेस्ट सीरीज मंगलवार सुबह आठ बजे पहुंच जाना, पूरे Mharo Rajasthan को पधारना है। और संडे को बारह बजे मेगा मॉक टेस्ट में, और मेरी प्लस कम्युनिटी का पार्ट बने ताकि आप लोगों की तैयारी बहुत आराम से हो जाए, बहुत स्मूथ हो जाए, ठीक है। इसका फोर्थ पार्ट बहुत जल्दी आएगा। मंडे को अगर मैं वीडियो ना ला पाऊँ तो थोड़ा सा पेशेंस रखना, ट्यूसडे को वीडियो जरूर आएगा, ठीक है। Thank you so much सबको, मेरी तरफ से घनी घनी राम राम।